Hello friends, welcome back to my channel Shyna Goyal. So friends, I hope आप सभी फिट एंड फाइन होंगे और बहुत अच्छे से प्रिपरेशंस चल रही होंगी आप लोगों की। अब तो कंसेप्ट्स जो हैं आपके प्रॉपर बिल्टअप हो चुके होंगे। सो, देखिए आज की वीडियो है आपकी चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी की मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो। तो तीन थ्योरीज देखिए पेडागॉजी में फेवरेट है इन लोगों की, जीन पियाजे की, वाइगोत्स्की एंड कोहलबर्ग की थ्योरी। तो इन थ्योरीज, तीनों की तीनों थ्योरीज में से पिछले स-, दस सालों में जो क्वेश्चंस आए हुए हैं PSTET में, वो मैं आपके साथ इस वीडियो में लेकर आई हूँ। तो इसको कंप्लीट देखिएगा क्योंकि इन्हीं तीन थ्योरीज में से आपको पाँच से छः क्वेश्चन पेडागॉजी में देखने को पक्का ही पक्का मिलेंगे। कम से कम बता रही हूँ मैं, पाँच से क्वेश्चन कम से कम आएंगे, इससे ज़्यादा भी आ सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और इससे जो प्रीवियस वीडियोस हैं प्लीज़ उसे स्किप ना करें क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट, बिल्कुल अब चार पाँच दिन रह गए हैं आपके पास, चार दिन ही मान लीजिए, कल तो आपका आधा दिन होली में ही निकल जाएगा, तो चार दिन रह गए हैं सिर्फ आपके पेपर में। तो अब बस बिल्कुल एंड मोमेंट पर आपके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं ना, वो आप अपने आंखों के सामने से जितने ज़्यादा निकाल सकते हैं उतने निकालिए। देखिए बेटा, कहीं से भी पढ़ो, मैं कहती हूँ आपको जहाँ से अच्छे से समझ में आता है वहाँ से पढ़ो, लेकिन जितने ज़्यादा MCQs आप लोग प्रैक्टिस करेंगे, पढ़ेंगे, उतना ही ज़्यादा अच्छा स्कोर आप पेपर में कर पाओगे। क्लियर? तो चलिए without wasting any time start करते हैं हमारे आज की क्लास के साथ। So the first question here is the principle of Jean Piaget is known as stage principle. अब देखिए यहाँ पर कॉग्निटिव प्रिंसिपल टिक मत करके आ जाना कि ये कॉग्निटिव थ्योरी दी थी इन्होंने। इनकी जो प्रिंसिपल है ना वो क्या है, डेवलपमेंटल स्टेज प्रिंसिपल होता है कि यानी कि बच्चा, बच्चा जो डेवलप करता है ना वो स्टेजेस में डेवलप करता है, इसलिए इसको स्टेज प्रिंसिपल बोलते हैं। तो यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है, ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर है, ठीक है। Next, Jean Piaget was which country psychologist, किस कंट्री के थे? ये थे स्विट्जरलैंड के, ठीक है। Then is law of exercise is the contribution of which school of psychology. Law of exercise किस स्कूल ऑफ साइकोलॉजी का था? ये है साइको एनालिसिस का। Next, Gilligan presented the alternative of moral development theory of Kohlberg. अब देखिए KOHLBERG ने मॉरल डेवलपमेंट थ्योरी दी थी, ठीक है, तो गिलिगन ने उसके ऑल्टरनेटिव में कौन सी थ्योरी दी थी? That is morality of care. तो ये आप देख सकते हैं, ये सारे क्वेश्चंस जो है ना प्रीवियस ईयर पेपर्स में भी आए हुए हैं और या फिर आने के लिए एक्सपेक्टेड हैं, वो सारे मैं आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ। आगे देखिए, Jean Piaget's principle of behaviour is related to which aspect. अब आई बात कि किस एस्पेक्ट के साथ रिलेटेड है, ये है कॉग्निटिव बिहेवियर के साथ, क्योंकि बच्चे का कॉग्निटिव
एस्पेक्ट यहाँ पर देखा जाता है। Then next, Piaget advocated the need for tailoring the education of a child according to the level of functioning of his cognitive structure. This is called, इसको हम क्या बोलेंगे? Pupil centred education.
नेक्स्ट देखिए vygotsky का क्वेश्चन है, Vygotsky perceived cognitive development as a collaborative process where children learn through social and cultural experiences. देखिए सोसाइटी की बात आ गई, सोशल एंड कल्चरल की, तो इसका आंसर vygotsky होगा, और vygotsky की बात आ गई तो आंसर क्या होगा इसका, सोसाइटी होगा। ये मैं अक्सर आप लोगों के साथ ज़्यादा पिच पर डिस्कस करती हूँ ताकि vygotsky का जहाँ पर भी क्वेश्चन आए ना वहाँ पर सोसाइटी की बात होगी ही होगी। तो option D is the correct answer. Next, Kohlberg's theory of development is related to which aspect? हमें पता है कोहलबर्ग्स की कौन सी थ्योरी है, मॉरल डेवलपमेंट थ्योरी, तो मॉरल के साथ रिलेटेड है। Then morons have an IQ level of, morons का जो आईक्यू लेवल है वो कितना होता है, 50 से लेकर 70 तक, 51, 50 से अबव होता है, ठीक है, 51 से लेकर 70 तक, जिनको हम बोलते हैं मोरॉन्स। अब मुझे ये बताइए कि जो क्रिएटिव बच्चे हैं, क्रिएटिव स्टूडेंट्स हैं या फिर गिफ्टेड स्टूडेंट्स हैं, उनका आईक्यू कितना होता है, ठीक है, आईक्यू कितना होता है, मैं आपको हिंट दे देती हूँ कि 100 से ऊपर होता है, तो मुझे रेंज बताओ लिखकर कमेंट कर कर कि कितना आईक्यू होता है उनका क्रिएटिव का, क्योंकि देखिए तीन मेन होते हैं, एक तो बिल्कुल फर्स्ट वाले जो गिफ्टेड और क्रिएटिव होते हैं, उसके बाद मेन होते हैं जो नॉर्मल रेंज होती है बच्चों की, जहां पर हम कहते हैं ये बच्चे नॉर्मल हैं, ना ही तो बहुत ज़्यादा क्रिएटिव है ना ही बहुत ज़्यादा डम्ब है। तीसरा आता है बिल्कुल नीचे वाले दो लेवल जहां पे हम बोलते हैं बच्चा डफर है या मोरॉन है, वो आप लोगों ने देख ही लिया है। तो मुझे ये कमेंट करके बताओ कि क्रिएटिव की रेंज क्या होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा, how many levels are determined in the theory of Kohlberg. अब देखिए कोहलबर्ग्स की मॉरल डेवलपमेंट थ्योरी है, इसमें लेवल्स कितने होते हैं, 3 होते हैं, स्टेजेस कितनी होती हैं, 6 होती हैं, ठीक है। हर लेवल में दो दो स्टेजेस हैं, 1 2 3 4 5 6 इस तरह से, ठीक है। तो लेवल्स 3 हैं इसके, अगर स्टेजेस पूछें तो स्टेजेस कितनी है हमारे पास, इसकी 6 स्टेजेस हैं। How many stages are there in the theory of Kohlberg, बिल्कुल नेक्स्ट क्वेश्चन ही पड़ा है, मैंने देखा ही नहीं, 6 स्टेजेस हैं इसमें। Then the insight theory of learning has been given by, insight learning की जो थ्योरी है वो किसने दी है, कोहलर ने। नेक्स्ट देखिए, while discussing about Indian politics the teacher with the view to help students to understand concepts uses such words as political will, social equality and political assumptions. According to Vygotsky's theory this is an example of guided participation. बच्चों को जहां पर गाइड भी किया जा रहा है लेकिन उनकी पार्टिसिपेशन को भी एक्सेप्ट किया जा रहा है। डिस्कस कर रहे हैं ना, डिस्कस करना मीन्स कि बंदा बोल भी रहा है और बात सुन भी रहा है, क्लियर। तो ये पीयर इंटरेक्शन तो नहीं है क्योंकि टीचर्स इन्वॉल्व हैं, तो सिर्फ ऐसे नहीं तो नहीं है कि बच्चे खुद आपस में बात कर रहे हैं। चीज़ों को ना थोड़ा ध्यान से समझने की कोशिश किया करो। तो ये क्या हुई, guided participation.
Next, which values are described in the theory of KOHLBERG? Religious values, social values, economic values? No, because इसमें किस, क्या डिस्कस होता है? Moral values. Next, constructivism as a theory emphasize, किस पर एम्फेसाइज करता है? Role of teacher in learning, memorising information and testing through recall, या फिर role of imitation in inquiry in acquiring knowledge. लेकिन जो कंस्ट्रक्टिविज्म है ये क्या कहता है कि बच्चा अपनी नॉलेज का निर्माण खुद करता है। A child can construct his knowledge as his own. Teacher का रोल क्या होता है? सिर्फ फैसिलिटेट करना, उसका कोई डोमिनेटिंग नेचर नहीं होनी चाहिए टीचर की, ठीक है। वो सिर्फ आपको स्पून फीडिंग नहीं करवा रहे कि जो वो सिखाएँगे वही आपके दिमाग में जाएगा, वो सिर्फ आपको एक इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, लेकिन हम उसको अपने माइंड में किस तरह से, किस फॉर्म में, कहाँ पर स्टोर करते हैं, ये बच्चे के ऊपर डिपेंड करता है। तो जीन पियाजे क्या है? एक रेडिकल कंस्ट्रक्टिविस्ट है। देखिए साथ साथ में जो पॉइंट्स मुझे और याद आते जाएँगे ना उस टॉपिक के रिलेटेड, मैं आपको यहीं पे सीडीपी रिवाइज करवा दूँगी इन तीनों जो हैं मेन बंदों की, ठीक है। तो रेडिकल कंस्ट्रक्टिविस्ट कौन है हमारे? जीन पियाजे, और जो हमारे ले वाइगोत्स्की हैं, है ना, ले वाइगोत्स्की, तो ये क्या है हमारे सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट, क्योंकि ये सोसाइटी में बिलीव करते हैं। लेकिन जो जीन पियाजे हैं ये हेरिडिटरी फैक्टर्स में बिलीव करते हैं, सोसाइटी में बिलीव नहीं करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, according to Kohler KOHLBERG which is the level of moral development. तो हमें अगर लेवल्स के नाम भी पता होंगे ना, तो प्री कन्वेंशनल मोरालिटी कोहलबर्ग के एक लेवल का नाम है। Next, on the first stage function of teaching learning for a teacher is challenging. On the first stage function of teaching learning for a teacher is challenging ही होता है, क्योंकि फर्स्ट टाइम जब भी कोई ऐसे इवेंट करते हैं या फिर क्लास में टीचर जाते हैं या फिर स्टेज पर कुछ भी करना होता है, तो फर्स्ट टाइम जब हम कुछ भी करते हैं तो वो हमें चैलेंजिंग लगता है, लेकिन जब उसको हम आ, करते रहते हैं तो वो चीज़ हमारे लिए रूटीन बन जाती है या फिर हम उसको टैकल करना सीख जाते हैं, ईजी हो जाता है। Next, according to Piaget the number of stages of child cognitive development are, कौन सी स्टेजेस होती हैं, कितनी होती है हमारे पास? चार स्टेजेस होती हैं इसकी। नेक्स्ट देखिए, the principle of Vygotsky is based on, Vygotsky की बात आ गई तो सोशल इंटरेक्शन की बात आ गई, सोसाइटी की बात साथ में ही आ गई। Development has four principles which are fixed and true at any stage of development. Which is not among the following? Happening of estimation is a milestone in development. Devel-, uh, different stages of development of children या फिर growth and development are equal in every stage. Which is not among the following? तो आंसर हमारा क्या है? ऑप्शन सी, जो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है ये इक्वल नहीं होती है एवरी स्टेज में, ठीक है।
Next question, the ability to group objects together on the basis of common features according to Jean Piaget's cognitive developmental theory is termed as classification. जहां पर बच्चे ग्रुपिंग करना सीख जाते हैं, ये कौन सी स्टेज में था? ये थर्ड स्टेज में था, ठीक है। स्टेजेस पढ़ी हुई हैं ना आपने, तो ग्रुपिंग का जो फैक्टर है इसको हम क्या कहते हैं? क्लासिफिकेशन, वर्गीकरण जिसको कहते हैं। बच्चे ग्रुप करना सीख जाते हैं, कौन सी टू डायमेंशनल शेप्स हैं, कौन सी थ्री डायमेंशनल शेप्स हैं, इसके अंदर उन चीज़ों को डालना सीख जाएंगे बच्चे। Next, the stage pre operational in Piaget's theory is called pre operational because child has not yet mastered the ability to perform mental operation. Pre operational stage है ये, ठीक है। तो बच्चे ने यहाँ पर मास्टरी नहीं की होती कोई भी मेंटल ऑपरेशन परफॉर्म करने की, वो यहाँ पर क्या करता है? इमिटेट करता है। क्लियर? तो ये स्टेजेस बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनमें से डायरेक्ट क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। तो देखिए ये तीनों जो हैं, पियाजे हैं, vygotsky हैं या फिर कोलर हैं, KOHLBERG हैं सॉरी, तो इन तीनों की जो थ्योरीज है ना वो मैं एक मैराथन में आपके साथ डिस्कस कर चुकी हूँ। इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक डाल दूंगी, तो अगर आपने वो मिस की है तो प्लीज़ ये वीडियो देखने से पहले आप एक बार वो ज़रूर चेक कीजिए, क्योंकि थ्योरी अगर आपने पढ़ ली ना सारी, फिर आपको ये एमसीक्यूज और ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेंगे क्योंकि आपको थ्योरी पता है इसके रिलेटेड। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has described human behaviour and development as the process of responding to reward and punishment in the environment. तो रिवॉर्ड एंड पनिशमेंट की बात किसने की थी? बी एफ स्किनर ने। तो ये भी थ्योरीज जो हैं लर्निंग की थ्योरीज, ये मैं एक सेशन में बता चुकी हूँ। तो इन सभी का जो लिंक है ना आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जो जो भी आप लिंक देखना चाहते हैं वो आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, डायरेक्ट आप वीडियो तक पहुंच जाएंगे। नेक्स्ट है the period of sensory motor adaptation according to Piaget is, क्या होती है ये? Zero to two year sensory motor adaptation. Next, the rules for effective teaching made from experiences of teachers and thinkers are called maxims of teachings. हमने मैक्सिम्स ऑफ टीचिंग्स किया था ना, from known to unknown, simple to complex, है ना, इस तरह से मूव होना करना चाहिए, फ्रॉम एग्जाम्पल टू रूल, ये सारे क्या है रूल्स, यानी कि मैक्सिम्स ऑफ टीचिंग, जो टीचर्स ने एक्सपीरियंस करके ये चीज़ें बनाई है कि इस तरह से हम स्टडी को कंटिन्यू करवा सकते हैं बच्चों के लिए ताकि टीचिंग इफेक्टिव हो पाए। Next, according to Lev Vygotsky the primary cause of cognitive development is, Vygotsky की बात आ गई जी, सोसाइटी की बात आ गई, चलो डिस्कस नहीं करेंगे अब हम, ये बहुत डिस्कस कर चुके हैं vygotsky जी को। A five year old boy talks to himself while trying to fold a T-shirt. Which of the following statement is correct in the context of behavior displayed by the boy? अब आपने छोटे बच्चे को देखा होगा ना, बैठे खुद से ही बातें करते रहते हैं या फिर अपनी डॉल हाथ में ले ली उससे बातें करते रहते हैं। तो ये चीज़ें जीन पियाजे समझाते हैं कि वो बच्चा ऐसा क्यों करता है। Jean Piaget would explain this as egocentric approach speech, while Lev Vygotsky would explain this as child's attempt to regulate his actions through private speech. अब देखिए जीन पियाजे अगर कोई खुद से बातें करता है ना तो उसको क्या कहते हैं जीन पियाजे? ईगोसेंट्रिक। लेकिन ले vygotsky की नज़र में वो क्या चीज़ होती है? प्राइवेट स्पीच, यानी कि खुद से बात करना, प्राइवेटली बात करना खुद से।
ठीक है, नेक्स्ट देखिए, which of the following statements is correct about Jean Piaget's theory of cognitive development. इसमें क्या है, the stages are invariant which means no stage can be skipped. अब देखिए एक चीज़ और है इसमें, जो जीन पियाजे की, अ, स्टेजेस होती हैं ना, ये आपको इस तरह से मिलेंगी, नॉन कॉन्टिन्यूस ग्राफ होता है, यानी कि ये कहते हैं कि ये स्टेज 1 है, ये स्टेज 2 है, ये 3 है, ये 4 है, आप इनको स्किप नहीं कर सकते पहली बात तो, ठीक है। तो ये डिसकॉन्टिन्यूस ग्राफ आपको मिलेगा, ये क्वेश्चन भी आया हुआ है, ठीक है, सीटेट के पेपर में भी आया हुआ है ये क्वेश्चन, तो यहाँ पर भी डेफिनेटली आ सकता है। और ये स्टेजेस आप स्किप नहीं कर सकते और इनको आगे पीछे नहीं कर सकते, ठीक है, बच्चे इसी स्टेजेस के अकॉर्डिंग जो है डेवलप करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, according to Lev Vygotsky language development changes the nature of human thought. अब देखिए वाइगोस्की के अकॉर्डिंग कुछ चीजें जो बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, फर्स्ट क्या है सोसाइटी, सेकंड क्या है language, and third is the behaviour या फिर ह्यूमन थॉट। ये तीनों चीजें कहते हैं इंटर रिलेटेड हैं, एक दूसरे पर पूरा प्रभाव डालती हैं। तो ऑप्शन सी क्या है correct answer. Next, according to Piaget's cognitive development theory, a cohesive repeatable action sequence possessing component actions that are tightly interconnected and governed by a core meaning is referred as which of the following? वो है स्कीमा। स्कीमा क्या होता है, जैसे जो कंप्यूटर पढ़ के आए हैं बच्चे उनको पता होगा कि कंप्यूटर में मेमोरी होती है, है ना, मेमोरी में अलग-अलग जगह बनी होती है जहाँ पर हमारे पास सी ड्राइव होती है, डी ड्राइव होती है, है ना, ऐसे ड्राइव्स बनी होती हैं। एक हमारा मल्टीमीडिया का फोल्डर हम अलग से ड्राइव बना लेते हैं। तो वो क्या है, कौन सी चीज़ कहाँ पर पड़ी है, ये कंप्यूटर की मेमोरी है। अगर हम अपनी मेमोरी की बात करें तो हमारे माइंड में अलग-अलग जगह होती है। जब हम किचन में काम कर रहे हैं तो वो किचन की मेमोरी के रिलेटेड जो चीज़ें हमारे माइंड में स्टोर है वो उठ कर आती हैं कि कितना नमक डालना है सब्जी में, कितना मिर्ची डालना है, ठीक है। अगर हम कहीं जा रहे हैं तो वो हमारे माइंड की जो मेमोरी है वहाँ पे उसका रूट उठ के आता है कि इधर वाली सड़क मुड़ेंगे तो उसके घर पे पहुँच जाएँगे एंड सो ऑन। तो ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये हमारे माइंड में स्कीमा है। और ये किसने बताया था, जीन पियाजे ने। क्लियर। तो जीन पियाजे ने स्कीमा के बारे में बताया था। उसके बाद बात आई थी एसिमिलेशन की, ठीक है, एसिमिलेशन है, एकोमोडेशन है, इक्विलिब्रियम है। जब हमारे माइंड में कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहती, नई स्थिति आती है तो हमारा माइंड में एक बार कंफ्यूजन क्रिएट होती है, उसको इक्विलिब्रियम होने से पहले कौन से स्टेज में होता है वो, डिसइक्विलिब्रेशन स्टेज, ठीक है। तो ये भी आपको उसी वीडियो में मिल जाएगा अगर आपने नहीं देखा है डिटेल में सारी चीज़ें, एसिमिलेशन क्या है, अकोमोडेशन क्या है एंड सो ऑन। तो, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the right sequence of major stage of cognitive growth as proposed by Jerome Bruner. अब ब्रूनर की जो स्टेजेस हैं, ठीक है, उनकी राइट सीक्वेंस क्या है, enactive, iconic and then third is symbolic. इससे देखिए आपको तीनों स्टेजेस भी पता लगी और इनका सीक्वेंस भी पता लग गया। ई आई एस,
लेटर्स जिस तरह से अल्फ़ाबेट्स आते हैं इंग्लिश में, उसी तरह से इनकी स्टेजेस के नेम भी आएंगे। सबसे पहले ई आता है तो इनएक्टिव हो गया, उसके बाद आई आता है तो आइकॉनिक हो गया, थर्ड हो गया सिंबॉलिक। क्लियर? तो याद करना, आप इस तरह से इसको याद कर सकते हैं। Who said that if a child will not learn before he is capable to learn, then why bother? And if the child will learn automatically after he has the capacity to learn, then why bother? ये किसने कहा है? जेरोम ब्रूनर ने। Next, which of the following theories identifies four stages of child's intellectual development? तो ये चार की चार स्टेजेस किसकी हैं? हमें पता है जीन पियाजे जी की हैं, तो जीन पियाजे theory of cognitive development. सबसे पहली स्टेज है सेंसरी मोटर स्टेज, फिर है pre operational, then is concrete operational and then is formal operational, जहां पे बच्चे युवावस्था में एंटर कर जाते हैं। ठीक है। Next, baseless consciousness among children is related to which stage of development? Baseless consciousness क्या होती है कि कोई हमें देख रहा है, हम कैसे लग रहे हैं, है ना, कि हमें ये हेयर स्टाइल रखना चाहिए, ये फुटवियर डालने चाहिए। ये जो टीनेज होती है या फिर एडोलसेंस एज होती है ना, वहाँ पर बेसलेस ही बातें होती है कि क्यों दस लोग हैं तो आप ही को देखने आए हैं सभी। ठीक है, बच्चे बहुत ज़्यादा क्या है इनसिक्योर फील करते हैं या फिर ऐसा लगता है उनको कि सभी उनकी तरफ ही देख रहे हैं, वही सेंटर पॉइंट ऑफ अट्रैक्शन है। तो ये कौन सी स्टेज होती है? एडोलसेंस पीरियड की fourth stage, that is formal operational stage में। क्लियर? नेक्स्ट देखिए, according to Vygotsky which among the following contributes most in the development? तो सोसाइटी है जी, नहीं डिस्कस करेंगे हम इसको और ज़्यादा, वाइगोस्की को पूरी टिप्स पर है हमारे। अब Carol Gilligan's claims that men and women score at different levels in Kohlberg's moral dilemmas because males operate on basis of morality of justice and females do not. ये किसने कहा है? कैरोल गिलिगन ने। नेक्स्ट देखिए, which of the following characteristics best describe a child in the pre-operational stage of cognitive development? यानी कि सबसे पहली स्टेज जो है वहां पर कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स बच्चे को अच्छे से डिफाइन करती है? The child is egocentric and cannot take on another person's perspective. तो बच्चा जो एक्शन करता है ना, उसको लग रहा है कि सामने वाला भी उसी की तरह ही सोच रहा है, है ना। तो बच्चे क्या होते हैं? ईगोसेंट्रिक होते हैं इस स्टेज में। Next, you want to develop maturity in the cognitive development of the students of your class. Which among the following will you choose? Solve the problems of children, option A. Next question है हमारे पास, which of the following name combinations contains two Gestalt psychologist? Gestalt psychologist कौन से हैं? देखिए ये कॉम्बिनेशन कौन सा है? Koffka, Wundt, Watson and Kohler. तो according to which psychologist interaction is important in cognitive development of child? Interaction यानी कि सोसाइटी से बातचीत, तो ये कौन से हैं? Vygotsky. A piece of chocolate falls from child's hand and the mother sees it, but the child usually does not. According to Kohlberg, the child is at what stage of moral development? That is conventional level.
Next question, Jean Piaget pointedly called his approach to child development as genetic epistemology, क्योंकि ये जो मैंने आपको पहले ही बताया था, जीन पियाजे किस में बिलीव करते हैं, जेनेटिक फैक्टर्स में, ये सोसाइटी में बिलीव नहीं करते हैं, जेनेटिक में बिलीव करते हैं। How many stages of cascades theory are there, कितनी स्टेजेस होती हैं इनकी, चार stages. Next question, children of which age group come under formal operational stage. Formal operational या जहाँ पे हम कहते हैं बच्चा एडोलसेंस में एंटर करता है, तो वो कौन सी है, 11 to 15 years of age. Next, which of the following are two major features of Piaget's formal operational stage of cognitive theory, that is hypothetico deductive reasoning and propositional thought. अब ये दोनों पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अगर हम बात करें फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज की, और ये किसकी है, एडोलसेंस की स्टेज है, और यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, हाइपोथेटिको डिडक्टिव रीजनिंग अकर होती है। क्लियर। नेक्स्ट देखिए, who criticise Piaget's theory by saying that if a child will not learn before he is capable to learn, ये हम कर चुके हैं, जेरोम ब्रूनर ने कहा है, option A. Next question, dash is generally not associated with constructivism, that is classical conditioning नहीं एसोसिएट होती कंस्ट्रक्टिविज्म के साथ, क्योंकि जो सेल्फ अवेयरनेस है ये भी कंस्ट्रक्टिविस्ट के साथ रिलेटेड है, इक्विलिब्रेशन कंस्ट्रक्टिविज्म के साथ रिलेटेड है क्योंकि जीन पियाजे ने इसके बारे में बताया था, और vygotsky भी क्या है, एक कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं, तो इनकी थ्योरी भी किसके साथ रिलेटेड है, कंस्ट्रक्टिविज्म के साथ, कि बच्चा अपनी नॉलेज का निर्माण करता है लेकिन with the help of society. Next देखिए, what is formal operational stage, 11 to 15 years, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। What is the suggestion of Vygotsky about child development, production of social interaction. Next, according to Vygotsky's theory, the process whereby two participants who begin a task with different understanding arrive at a shared understanding is known as intersubjectivity. अब देखिए दो बच्चे हैं, ठीक है, एक ये है, एक बच्चा ये है, इसको एक सब्जेक्ट आता है, इसको दूसरा सब्जेक्ट आता है, लेकिन ये जॉइंट स्टडी करते हैं, मिलकर स्टडी करते हैं, तो इसका जो चीज़ आती है वो इसको समझा देता है, इसको जो चीज़ आती है वो इसको समझा देता है, तो एंड रिजल्ट क्या होता है कि दोनों की नॉलेज बिल्कुल सेम हो जाती है विद शेयरिंग। इसको हम क्या कहते हैं, intersubjectivity. Next, concrete operational stage कौन सी है, कितने साल की एज है, that is 7 to 11 years of age. Next, images, concept, symbols and signs, language, physical activities and mental functions are involve in thinking process. अब सोचने की बात जहाँ पर कोई भी मेंटल फंक्शंस की बात आ गई है ना, तो वो कहाँ पर आएगी, थिंकिंग प्रोसेस के अंदर आएगी। कोई भी चीज़ हम इमेजेस हैं उसको एज्यूम करते हैं, या फिर सिंबल्स हमारे साइंस जो हमारे माइंड में आते हैं वो थिंकिंग प्रोसेस में आते हैं। According to Kohlberg, children cannot maintain the constancy of their gender. They attain this understanding only gradually moving through which of the following stages? पहले जेंडर लेबलिंग होती है, फिर जेंडर स्टेबिलिटी होती है, जेन देन इज कंसिस्टेंसी। पहले बच्चा ये सीखता है कि वो गर्ल है, वो बॉय है, छोटा बच्चा है ना, कपड़ों से सीखते हैं कि उसने बॉयज़ के कपड़े डाले हैं तो वो बॉय है, उसने गर्ल्स के कपड़े डाले हैं तो वो गर्ल है।
Then बच्चा स्टेबल होना सीखता है, जेंडर स्टेबिलिटी, उसको पता लगता है कि नहीं सिर्फ कपड़ों से मैटर नहीं करता है, ठीक है, बच्चों का हेयर स्टाइल होता है, बोलने का ढंग होता है। तो फिर फाइनली कंसिस्टेंसी आती है जब बच्चा इस चीज़ को आ, समझने लगता है। Next, language is the key to perfect development, कौन कहते हैं ये? कहते हैं vygotsky, क्योंकि vygotsky के अकॉर्डिंग क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है? Language, thought and society, social interaction. How many stages of mental development are there according to Piaget? ये हैं 4 stages. Next is according to Kohlberg's theory of moral reasoning, which of the following is correctly matched? तो कौन सी करेक्टली मैच्ड है? जो कन्वेंशनल मॉरल रीजनिंग है, इसमें कौन सी ओरिएंटेशन होती है? लॉ एंड ऑर्डर ओरिएंटेशन, जहां पर जो भी बच्चा है सही और गलत की पहचान कैसे करता है, on the basis of law and order. Vygotsky propose that child development is a product of social interaction. Next देखिए, a child can think logically about objects and events. This is the characteristic given by Piagetian theory of concrete operational stage में होता है ये। Who has given the principle of formation and investigation? किसने दिया है ये? जीन पियाजे ने दिया है फॉर्मेशन एंड इन्वेस्टिगेशन का principle. Next, according to Piaget's theory of cognitive development, equilibrium is. अब इक्विलिब्रियम की मैंने आपको बात कही थी, क्या होता है equilibrium? Search for mental balance, जहां पे बैलेंस हो जाता है हमारे माइंड का, हमारे माइंड में जो भी इंफॉर्मेशन है, ठीक है, हम कहते हैं ना कि हमारे दिमाग में जद्दोजहद चल रही है, तो वो स्टेज कौन सी होती है? डिसइक्विलिब्रेशन की। लेकिन जब हमारे माइंड में कोई भी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाती है या हमारा किसी से झगड़ा होता है, जब तक हम उस मैटर को सॉल्व नहीं कर लेते, हमारे दिमाग में ना हलचल चलती रहती है। लेकिन जब वो चीज़ रिजॉल्व हो जाती है तो हमारा माइंड कहाँ पे पहुंच जाता है? इक्विलिब्रियम स्टेट में। तो वही चीज़ यहाँ पर है, search for mental balance between cognitive schemas and information from the environment. Next, the central ideas in constructivist view of learning are, क्या होता है ये? तो इसका आंसर क्या है? फर्स्ट, सॉरी ये दो टिक हुए पड़े हैं, लेकिन first is the answer. Central idea क्या होता है कि जो लर्नर है ना वो खुद एक्टिव होते हैं अपनी नॉलेज खुद कंस्ट्रक्ट करने के लिए, तो ये क्या कहते हैं? कंस्ट्रक्टिविस्ट। अब अगर हम सोशल इंटरेक्शन की बात करें ना, तो ये कौन कहते हैं? vygotsky कहते हैं, सिर्फ जीन पियाजे नहीं कहते हैं कि सोशल इंटरेक्शन जरूरी है। लेकिन दोनों कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं तो दोनों की कॉमन बात क्या है कि लर्नर्स अपनी नॉलेज को खुद कंस्ट्रक्ट करते हैं। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, when new thoughts are mixed in thoughts of child, Piaget called it wholeness. According to Piaget, till which age maturity affects the child? One and half years.
Next is when teaching, a teacher discovers that a student tends to relate her uh, learning to what she already knows. Accordingly to Piaget's theory, the process used by her is called assimilation. जो चीज़ हमें पता है हम उसके साथ कोई नई चीज़ को आने देते हैं कि भैया तू भी आ जा, यहाँ पर जगह पड़ी है, तू इसी से मिलता जुलता ही है, आजा, मुझे इसके बारे में पता है, ये इन्फॉर्मेशन भी हम समझ सकते हैं, हम उसको रिलेट कर सकते हैं। तो वो क्या होता है, एसिमिलेशन। क्लियर? जो चीज़ हमें पता है उसके साथ की मिलती जुलती इंफॉर्मेशन हम अपने माइंड में थोड़ी सी और स्टोर कर लेते हैं। हमें कोई मॉडिफाई तो नहीं ना करनी पड़ी, जो पहले चीज़ थी उसमें एडिटिंग नहीं हमने की, सिर्फ उसमें ऐड किया है, तो उसको हम बोलते हैं एसिमिलेशन। लेकिन जहाँ पे हमारे माइंड में कोई भी इंफॉर्मेशन है उसको हमें उसमें कुछ ऐड नहीं करना, उसको हम एडिट करेंगे कि ये चीज़ हमें इनकम्प्लीट पता थी, इसको हटाओ और न्यू चीज़ लगाओ, वो क्या होती है, एकोमोडेशन। क्लियर? दोनों में डिफरेंस पता लग गया आपको। Next, single factor theory of intelligence किसने दी थी? ये अल्फ्रेड बिनेट ने दी थी। Next, who is the father of theory of multiple intelligence? That is Gardner. Who gives more stress to the philosophy of social constructivism? That is Vygotsky. Next, what is meant by schema? Schema क्या है? Organized packets of information stored in long term memory. So friends, यहाँ पर मेरा ये मैराथन जो है तीनों के तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरीज के रिलेटेड जो भी प्रीवियस ईयर पेपर्स में क्वेश्चंस आए हुए हैं या फिर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो होते हैं कंप्लीट। तो ये देखिए, ये दो मैराथन्स अगर आपने देख लिए तो छः से सात नंबर आपके यहाँ पर हंड्रेड परसेंट पक्के हो चुके, बिल्कुल गारंटी लेती हूँ मैं इस चीज़ की, ठीक है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अदरवाइज जो PSTET के रिलेटेड जो भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन होगी वो भी मैं चैनल पर इमीडिएट अपलोड करती रहूँगी, अलॉन्ग विद जो भी ऑफिशियल इसकी वेबसाइट पर लिंक होगा वो भी मैं आपको दे दूँगी, ठीक है। और जो इंपॉर्टेंट वाली, अ, बातें आपके साथ डिस्कस करनी है वो हम करते रहेंगे। तो वीडियोस स्किप मत कीजिएगा, उनको डेफिनेटली चेकआउट कीजिए और हेल्पफुल लगे तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। See you friends in next video, till then keep watching.